हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting of Pharmacy में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, हम लोगों ने बी Pharmacy 8 semester वालों का Biostatistics and research methodology का यूनिट फर्स्ट स्टार्ट कर दिया है। और यूनिट फर्स्ट में हम लोगों ने मेजर ऑफ डिस्पर्सन तक टोटल पढ़ के कंप्लीट कर दिया है। जो लोग नहीं देखे हैं देख लेना। लास्ट आप लोग का बचा था correlation, तो आज इस लेक्चर में इसे पढ़ के टोटल कंप्लीट कर देंगे और आज आपका यूनिट फर्स्ट टोटल हो जाएगा फाइनल। और बहुत जल्द आप लोग को यूनिट फर्स्ट का पीडीएफ आपके अपने Supporting of Pharmacy के टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। लेकिन स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पे नए हों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, नहीं दबाए हैं क्योंकि नोटिफिकेशन इधर उधर जाता है तो आपको सीधा और सीधा होम पेज पे मिल जाएगा, एक भी लेक्चर खोजना नहीं पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं correlation क्या होता है। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हमेशा इससे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो सिंपली पहले जान लीजिए कि correlation क्या होता है। correlation एक लीनियर रिलेशनशिप होता है, दो वेरिएबल्स के बीच का एक लीनियर रिलेशन होता है। मतलब क्या हो गया, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर कोई डाटा दे गया है, यस इक्वल टू यहाँ पर दिया गया है, हो गया वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, और यहाँ पर वाई का वैल्यू दिया गया है दो हो गया, चार हो गया, आठ हो गया, दस हो गया, पंद्रह हो गया। तो इन सभी के बीच का क्या रिलेशन है उसी के बारे में जो सॉल्व किया जाता है वो हमारा होता है correlation. मतलब दो जो होता है वेरिएबल का लीनियर रिलेशनशिप जो होता है उसी के बारे में बात किया जाता है। तो सिंपली लिख सकते हैं correlation एक लीनियर रिलेशनशिप होता है, किसके बीच का, दो वेरिएबल्स के बीच का एक लीनियर रिलेशनशिप होता है। ठीक, correlation मेजर किया जाता है लीनियर एसोसिएशन किसके, दो वेरिएबल्स के बीच का। अभी आपको पूरा समझ में आएगा, अभी थोड़ा सा जान लीजिए कि correlation क्या होता है। उसके बाद थोड़ा सा जान लेते हैं हम लोग Karl Pearson coefficient of the correlation. इसमें क्या होता है, इसमें सिंपली जान लीजिए, थोड़ा बहुत बातें अगर पूछ लेता है क्या होता है क्या नहीं, तो to calculate the magnitude of linear relationship between दो वेरिएबल्स के बीच का होता है। मतलब Karl Pearson किसके किसके बीच का होता है, तो बायोमेट्रिशियन हो गया एंड स्टैटिस्टिशियन हो गया, ठीक, जो जो कि देता है क्वांटिटेटिव टेक्निक को, ठीक। और ये जो टेक्निक होता है इस टेक्निक को Pearson's coefficient of the correlation भी कहा जाता है and extensively used in the practice, और इसका यूज किया जाता है प्रैक्टिस में। और ये बात जान लीजिए कि जो correlation होता है इसको डिनोट किया जाता है सिंपली स्मॉल are से। अभी तक आपको समझ में लगभग में नहीं आया होगा। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, वहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा। आप लोग जानिए इसमें तीन मेथड होते हैं। तीन मेथड कौन-कौन से होते हैं, एक होता है डायरेक्ट मेथड, दूसरा होता है शॉर्टकट मेथड और तीसरा होता है स्टेप डेविएशन मेथड। और इन्हीं तीनों मेथड पर आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए एग्जाम्पल पर कुछ हम लोग क्वेश्चन समझ लेते हैं। जैसे पहले बात करते हैं, चलिए डायरेक्ट मेथड पर किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे और कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। ये बात आपको हमेशा याद रखना है कि फार्मूला आपको जब याद रहेगा तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन आया हुआ है, Calculate correlation using direct method. अब डायरेक्ट मेथड पे ये क्वेश्चन बना है। अब दो यहाँ पर वैल्यू दिए गए हैं। डायरेक्ट मेथड का फार्मूला क्या है? डायरेक्ट मेथड का यहाँ पे ये फार्मूला है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए सिंपली इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, जैसे कोरिलेशन में क्या होता है, दो डाटा रहता है, यहाँ पर एक्स का वैल्यू दिया गया है, वाई का वैल्यू दिया गया है, तो यहाँ पर दो डाटा रहते हैं जिन्हें हम सॉल्व करके पता करते हैं कि उनके बीच का रिलेशन क्या है। वही चीज़ यहाँ पर बताए हैं ना कि दो होते हैं, कोरिलेशन क्या होता है, एक लीनियर रिलेशनशिप होता है दो वेरिएबल्स का बीच का। तो यहाँ पर वही रिलेशन आपको निकालना है, दो यहाँ पर डाटा दिए गए हैं, अब इनके बीच का रिलेशन क्या है निकालना है। अब निकालेंगे कैसे, इस फार्मूले पर निकालेंगे। तो इस फार्मूले को पहले हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं। तो डायरेक्ट मेथड का फार्मूला क्या है, देखिए यहाँ पर हम लिख दिए हैं डायरेक्ट मेथड का फार्मूला सेम टू सेम यही ना लिखे हैं, ठीक। अब आपको इस पे कैसे सॉल्व करना है ये जानते हैं। इसके लिए आपको एक बड़ा सा टेबल बनाना पड़ेगा। टेबल कैसे बनाएंगे वो जानते हैं। यहाँ पर हमें निकालना है स्मॉल एक्स का वैल्यू क्या आएगा, स्मॉल वाई का, यहाँ पर कैपिटल में सब दिए गए हैं। तो एक बात आप लोग को पता ही होगा कि स्मॉल एक्स जो होता है हमारा इक्वल टू कितना होता है, एक्स माइनस एक्स बार होता है, ठीक। तो उसी तरीके से हम लोग अगर स्मॉल वाई की बात करें तो स्मॉल वाई इक्वल टू कितना होगा, वाई माइनस वाई बार। तो ये बातें आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो जो होता है हमारा यक्स बार, ये क्या होता है, अरिथमेटिक मीन। और स्मॉल तो अरिथमेटिक मीन का फार्मूला क्या होता है, यक्स बार इक्वल टू हमारा होता है sum of x upon n. तो सम ऑफ यक्स का मतलब क्या होता है, सभी यक्स का कितना वैल्यू है, one two three four five six seven. तो एन की जगह पर हम लोग लिखेंगे, एन की जगह पर हम लोग लिखेंगे सेवन। और क्या करेंगे, सम ऑफ यक्स मतलब इन सभी को टोटल आप लोग जोड़ लीजिए। अब इनको जोड़िए, कैसे जोड़ेंगे, देखिए आठ सात आठ सात पंद्रह हो गया, पंद्रह पाँच बीस हो गया, बीस छः छब्बीस हो गया, छब्बीस चार तीस हो गया, तीस तीन तैंतीस दो पैंतीस, ठीक। तो हमारा ये हो जाएगा पैंतीस, थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक। अब इसको जब डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, यहाँ पर आएगा हमारा फाइव। तो यक्स बार इक्वल टू कितना हो जाएगा दोस्तों, फाइव हो जाएगा। उसी तरीके से अगर वाई का निकालेंगे तो वाई का क्या होगा, जैसे एक्स बार का फार्मूला रखे हैं वैसे ही वाई बार इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, sum of y upon n. तो एन मतलब हो जाएगा सेवन। सेवन कैसे होगा, वाई की जगह पर कैलकुलेट करिए, one two three four five six seven, seven आ गया ना, y bar equal to seven. अब सम ऑफ वाई मतलब इतना जो यहाँ पर दिए गए हैं, अब इन सभी को आप लोग जोड़िए, सभी को जब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी आएगा। आप लोग वीडियो को रोक करके जोड़ लेना, ये आएगा सेवेंटी, ठीक। सेवेंटी आया तो सेवेंटी आया तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आएगा टेन, ठीक। तो वाई बार इक्वल टू हमारा आ गया, कितना आ गया, टेन। अब यहाँ पर दो चीज निकल के आ गए, एक्स बार इक्वल टू इतना और वाई बार इक्वल टू टेन। अभी तो ये दो चीजें हम लोगों ने इसको निकाल के साइड में रख दिया है। अब हमको यहाँ पर क्या करना है, अब हमें यहाँ पर बनाना पड़ेगा टेबल।
तो यहाँ पर दिए गए हैं क्वेश्चन, हमने यहाँ पर दो कॉलम बना दिया है, यक्स का वैल्यू यहाँ पर रख दिए हैं, वाई का वैल्यू जो दिया गया है यहाँ पर लिख दिए हैं। अब यहाँ पर आप लोग देखिए हमें क्या निकालना है, स्मॉल यक्स का वैल्यू कितना होगा, स्मॉल वाई का वैल्यू कितना होगा, यक्स वाई का भी निकालना है, यक्स वाई कितना हमारा होगा, उसके बाद यक्स स्क्वायर कितने होंगे, उसके बाद वाई स्क्वायर कितने होंगे। ठीक, ये सारी चीज़ों के बारे में हमें पता करना है। क्या करना पड़ेगा तब हमें इन सभी का आप लोग कॉलम बना लीजिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर कॉलम बन के रेडी हो गया है। हमें पता करना है स्मॉल एक्स का वैल्यू, स्मॉल वाई का, एक्स वाई का, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अब कैसे हम लोग निकालेंगे, देखिए स्मॉल एक्स इक्वल टू कितना होता है, एक्स माइनस एक्स बार होता है। तो इसके ऊपर आप लोग छोटा सा यहाँ पर लिख दीजिए एक्स माइनस एक्स बार, और वाई इक्वल टू कितना होता है, वाई माइनस वाई बार। तो यहाँ पर छोटा सा लिख दीजिए वाई माइनस वाई बार। समझ गए आप लोग। यहाँ पर इसीलिए पहले ही आप लोग को बताया देते हैं कि x equal to कितना होता है, x minus x बार, और y equal to कितना होता है, y minus Y बार। अब आप लोग को क्या करना है, x में से x बार को x minus x बार होगा, ठीक, और y minus Y बार, तो x में से x बार को घटाना है। तो x बार का वैल्यू निकल के आ गया ना, इसीलिए पहले ही इसका वैल्यू निकाल दिए थे। x बार का वैल्यू हमारा फाइव आया है और y बार का वैल्यू कितना आया है, टेन आया है, ठीक। तो पहले हम लोग बात करते हैं यक्स बार का, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग यक्स बार में से यक्स माइनस को घटाएंगे। जैसे कि यहाँ पर समझ लीजिए हमारा यक्स का वैल्यू है दो और यक्स बार का यहाँ पर नहीं लिखेंगे, अभी इक्वल टू भी करना है टोटल। यहाँ पर यक्स का वैल्यू टू दिया गया है और यक्स बार ऐसे यहाँ पर समझिए यक्स माइनस यक्स बार है, ठीक। तो यक्स का वैल्यू दो हो गया और यक्स बार का वैल्यू कितना है, माइनस फाइव है। तो इक्वल टू कितना होगा दोस्तों बताइए आप लोग, यहाँ पर हमारा होगा माइनस थ्री। इसी तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पर आप लोग करते जाइए, यक्स बार का इतना वैल्यू है तो दो में से माइनस थ्री जाएगा, जब माइनस फाइव जाएगा तो कितना होगा, टू माइनस फाइव कर लीजिए इक्वल टू माइनस थ्री होगा, ठीक। उसी तरीके से थ्री माइनस फाइव करिए तो कितना होगा हमारा, माइनस टू होगा। फोर माइनस फाइव करिए तो कितना होगा, माइनस वन होगा। और फाइव माइनस फाइव करिए तो यहाँ पर हमारा होगा जीरो। उसी तरीके से सिक्स माइनस फाइव करिए तो यहाँ पर होगा वन। सेवन माइनस फाइव करिए तो कितना होगा टू। एट माइनस फाइव करिए तो यहाँ पर होगा थ्री। समझ रहे हैं ना, नहीं समझ रहे हैं तो यहाँ पर लिख के भी बता देता हूँ कि आप लोग भूले नहीं। टू माइनस फाइव किए तो माइनस थ्री आएगा। उसी तरीके से थ्री माइनस फाइव करें, यहाँ पर बस इसी से माइनस करना है क्योंकि यक्स बार का वैल्यू कितना हम लोग निकालें यहाँ पर माइनस फाइव फाइव आया है, ठीक। और क्या है हमारा फार्मूला क्या है, यक्स माइनस यक्स बार। तो उसी तरीके से इसी फार्मूले पर हम लोग करेंगे, टू माइनस फाइव करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, थ्री माइनस फाइव करेंगे तो इक्वल टू माइनस टू आएगा, फोर माइनस फाइव करेंगे तो हमारा माइनस वन आएगा, उसके बाद फाइव माइनस फाइव करेंगे तो हमारा जीरो आएगा, ठीक। वही वैल्यू आपको यहाँ पर रखना है और वही काम आपको यहाँ पर भी करना है कि वाई में से वाई बार को घटाना है। तो वाई बार कितना आया है, टेन आया है, तो फोर में से माइनस टेन जाएगा तो कितना बचेगा, जब फोर में से टेन जाएगा तो कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा माइनस सिक्स। सेवन में से टेन जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस थ्री। एट में से हमारा टेन जाएगा तो बचेगा माइनस टू। उसके बाद नाइन में से टेन जाएगा तो कितना बचेगा, हमारा बचेगा यहाँ पर वन बचेगा। टेन में से जाएगा टेन तो जीरो बचेगा। फोर्टीन में से टेन जाएगा तो कितना बचेगा, फोर्टीन में से टेन जाएगा तो सिक्स बचेगा, सिक्स नहीं बचेगा फोर बचेगा, ठीक। फोर्टीन में से टेन जाएगा तो फोर बचेगा, एटीन में से टेन जाएगा तो कितना बचेगा, एट बचेगा। समझ गए आप लोग। अब क्या करना है, अब आपको करना है यक्स इंटू वाई।
यक्स और वाई को मल्टीप्लाई करना है। जैसे कि यहाँ पर देखिए आप लोग को समझाने के लिए किए थे, यहाँ पर माइनस थ्री आया है, ठीक। तो अब इनको और इनको मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो जाएगा, थ्री इंटू सिक्स हो जाएगा हमारा एटीन, ठीक। टू इंटू थ्री हो जाएगा हमारा सिक्स, उसके बाद टू वन जा टू हो जाएगा, वन का मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे तो कितना आएगा हमारा जीरो आएगा, वन का मल्टीप्लाई जीरो का मल्टीप्लाई वन में करेंगे जीरो ही आएगा, फोर का टू में करेंगे एट आएगा, ठीक, एट का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर आएगा। समझ गए आप लोग। अब यक्स का वैल्यू जो आया है उसका आपको स्क्वायर करना है। जैसे थ्री आया है तो क्या करेंगे, थ्री इंटू थ्री करेंगे तो कितना आएगा हमारा नाइन हो जाएगा, टू का करेंगे तो फोर हो जाएगा, वन का वन ही होगा, जीरो का जीरो हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से वन का करेंगे तो वन का वन ही होगा, टू का करेंगे टू का फोर हो जाएगा, थ्री का करेंगे नाइन हो जाएगा। इस तरीके से स्क्वायर। इसी तरीके से वाई का भी स्क्वायर कर लीजिए, सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो हमारा हो जाएगा थर्टी सिक्स, थ्री का करेंगे नाइन हो जाएगा, टू का करेंगे फोर हो जाएगा, वन का वन ही होगा, जीरो का जीरो ही होगा, ठीक। फोर का करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, एट का करेंगे स्क्वायर तो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, ये जो यक्स वाई दिया है गया है अब इन सबको हमें जोड़ना है, तो कर लीजिए सम ऑफ यक्स वाई, मतलब सबको आप लोग को जोड़ना है, तो सबको जोड़ लीजिए जो कि हमारा आएगा फिफ्टी एट आएगा। और sum of x square, sum of x square अगर करेंगे तो सबको जोड़िए तो कितना आएगा, सबको जोड़ेंगे तो हमारा आएगा twenty eight. Sum of y square करेंगे, सम ऑफ वाई स्क्वायर करेंगे तो सबको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा वन थर्टी आ जाएगा, ठीक। सम ऑफ एक्स वाई का हमारा आएगा fifty eight, sum of x square का ट्वेंटी एट और सम ऑफ वाई स्क्वायर का करेंगे तो वन थर्टी आएगा। अब इन सभी को रखेंगे फार्मूले पर। अब जब हम लोग इनको फार्मूले पर रखेंगे, जैसे सम ऑफ एक्स वाई हमारा 58 आया, sum of x square 28, sum of y square हमारा 130 आया। अब इस ये फार्मूला आपका है, सम ऑफ एक्स वाई की जगह पर 58 लिखेंगे, ठीक। Sum of x square, sum of x square की जगह पर 28 लिखेंगे, सम ऑफ वाई स्क्वायर की जगह पर लिखेंगे 130, ठीक, इतना लिखेंगे। अब आपको क्या करना है, इसको इसमें मल्टीप्लाई कर देना है तो हमारा इतना आएगा, ठीक, इतना आएगा। अब इसको बाहर निकालेंगे तो बाहर निकालने का क्या तरीका होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर अंडर रूट ट्वेंटी फाइव दिया गया है तो कितना होगा, बाहर निकालेंगे फाइव होगा, ठीक। नाइन दिया गया है, नाइन को बाहर निकालेंगे तो थ्री होगा। इसी तरीके से आपको निकाला जाता है अंडर रूट, तो इसको बाहर निकालेंगे तो हमारा इतना आएगा, ठीक। तो 58 अपान इतना आएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो अप्रॉक्स में हमारा इतना आएगा। तो इस तरीके से इसको सॉल्व किया जाता है। उसी तरीके से अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन यहाँ पर बन के आ गया है शॉर्टकट मेथड का, अब शॉर्टकट मेथड का फार्मूला क्या होता है, शॉर्टकट मेथड का फार्मूला यहाँ पर लिखे गए हैं, शॉर्टकट मेथड का फार्मूला अब कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर भी लिखे गए हैं, इसके फार्मूले यहाँ पर दिए गए हैं। अब यहाँ पर ये फार्मूला दिया गया है, यहाँ पर आपको कुछ काम करना ही नहीं है, बस छोटा सा एक करना है। क्या काम करना है, जैसे यहाँ पर देखिए dx दिया गया है, dy दिया गया है, तो dx equal to x minus a होता है। अब a का मतलब क्या होता है, a का मतलब होता है एज्यूम्ड वैल्यू।
एज्यूम्ड वैल्यू का मतलब होता है आपको चूज करना रहता है। तो सिंपली जब मान लीजिए यहाँ पर यक्स का वैल्यू में कोई एज्यूम्ड वैल्यू हम चूज करेंगे तो सबसे पहले मिड वैल्यू को लेते हैं। तो मिड वैल्यू यहाँ पर बीच का जो मीडियम वैल्यू है, बीच का वैल्यू है, वो एट दिख रहा है। लेकिन अगर कहीं कहीं पर ऐसे दे देता है कि वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया और यहाँ पर हो गया कितना, सेवन हो गया, सेवन हो गया। अब यहाँ पर मिड वैल्यू कौन सा लेंगे हम? अब यहाँ पर मिड वैल्यू अगर लेना है, एज्यूम्ड करना है तो कौन करेंगे? तो यहाँ पर ये दोनों बीच में है, इन दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं, कोई भी एज्यूम्ड कर सकते हैं, थ्री से कर सकते हैं या फिर फाइव से भी, फाइव को भी चूज कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर तो आप सिंपली कर सकते हैं, यहाँ पर सिंपली आप एज्यूम कर सकते हैं एट को, ठीक। तो ए यहाँ पर एट को एज्यूम्ड ले लिया और वाई में ट्वेंटी को एज्यूम कर लिया, इसको चूज कर लिया, ठीक। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये हमारा एज्यूम्ड वैल्यू होता है, x equal to x minus a हो गया और d y equal to y minus a हो गया, ठीक। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए यक्स का हमारा क्या हो गया, यक्स माइनस ए हो गया। देखिए डी एक्स इक्वल टू कितना होता है, d x equal to x minus a, और ए का वैल्यू यहाँ पर निकल के आ गया कितना, ए का वैल्यू यहाँ पर निकल के आ गया एट, ठीक। अब फार्मूला क्या है, फार्मूला है यक्स माइनस ए, यक्स का कितना वैल्यू है, यक्स का वैल्यू है फोर, और फोर में से हमें एट को घटाना है तो कितना आएगा, फोर यहाँ पर लिखेंगे, माइनस यहाँ पर लिखेंगे एट। यहाँ पर समझ लीजिए पहला वाला बता दे रहा हूँ, यक्स का वैल्यू फोर है, ठीक, और ए का वैल्यू कितना हमने चूज किया है, एट चूज किया है, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस एट इक्वल टू कितना आएगा, इक्वल टू माइनस फोर आएगा, ठीक। तो इसी तरीके से आपको यहाँ नहीं लिखना है, इस कॉलम में लिखना है। फोर माइनस एट करेंगे माइनस फोर आएगा, सिक्स माइनस एट करेंगे तो माइनस टू आएगा, एट माइनस एट करेंगे जीरो आएगा, एट फिफ्टीन माइनस एट करेंगे सेवन आएगा, twenty minus twenty minus eight करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, ठीक। उसी तरीके से डी वाई में क्या करना है, d y equal to y minus a होता है, और ए हमारा एज्यूम्ड वैल्यू है जो कि हमने चूज किया है ट्वेंटी, ठीक, ट्वेंटी चूज किया तो क्या करना है, यहाँ पर टेन में से ट्वेंटी को माइनस करना है तो माइनस टेन आएगा, फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी करना है तो माइनस फाइव आएगा, ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी करेंगे जीरो आएगा, twenty minus twenty five minus twenty करेंगे तो फाइव आएगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी करेंगे तो कितना आएगा, टेन आएगा। समझ गए आप लोग। अब यहाँ पर क्या करना है, d x into d y, मतलब डी एक्स का वैल्यू जो आया है इससे मल्टीप्लाई करेंगे डी वाई में, ठीक। तो मल्टीप्लाई कर लीजिए, टेन इंटू फोर करिए तो कितना आ जाएगा, फोर्टी आएगा, फाइव इंटू टू करिए कितना आएगा, टेन आएगा, जीरो का जीरो ही आएगा। मल्टीप्लाई करिए सेवन इंटू फाइव करिए तो कितना आएगा, थर्टी फाइव आएगा, ठीक। उसी तरीके से ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व टेन करिए तो वन वन ट्वेंटी आएगा। अब देखिए वही काम आपको करना है। अब डी एक्स का जो वैल्यू यहाँ पर आया है उसको स्क्वायर में कर लीजिए, तो फोर का स्क्वायर कितना होगा, सिक्सटीन होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होगा, सेवन का स्क्वायर कितना होगा, फोर्टी नाइन होगा, ट्वेल्व का स्क्वायर वन हंड्रेड फोर्टी फोर होगा, ठीक। उसी तरीके से डी वाई का स्क्वायर करिए तो टेन का हंड्रेड हो जाएगा, फाइव का ट्वेंटी फाइव स्क्वायर हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होगा, टेन का हंड्रेड हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, इन सभी को जोड़ लेना है। सम आप डी एक्स करेंगे तो देखिए Minus four plus minus two कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा। सिक्स में से सेवन को घटा लीजिए तो यहाँ पर केवल बचेगा एक, और एक में हम लोग बारह को जोड़ लेंगे तो हमारा तेरह हो जाएगा। मतलब यहाँ पर माइनस दिया गया, यहाँ पर प्लस में है तो इसको घटा लेंगे, ठीक। इसको इसको जोड़िए, माइनस में आएगा और इसमें से घटा दीजिए तो यहाँ पर थर्टीन आ जाएगा। और देखिए अब यहाँ पर minus ten plus minus five हमारा माइनस फिफ्टीन हो जाएगा और प्लस टेन प्लस फाइव हमारा फिफ्टीन हो जाएगा। तो फिफ्टीन में से फिफ्टीन को घटाइए तो कितना बचेगा, जीरो बचेगा। उसी तरीके से हम लोग इसको भी पूरा का पूरा जोड़ लेंगे, sum of d x into d y करेंगे टू हंड्रेड फाइव आ जाएगा, sum of d x square करेंगे तो इतना आ जाएगा, sum of d y square मतलब इनको भी जोड़ेंगे तो इतना आएगा, इनको जोड़ेंगे तो इतना आएगा, इनको जोड़ेंगे तो इतना आएगा। अब हम लोग रखेंगे फार्मूला। आपका फार्मूला क्या है, फार्मूला ये है, फार्मूला क्या कहता है यहाँ पर sum of d x d y, sum of d x d y का वैल्यू कितना आया है, टू हंड्रेड फोर आया है। Sum of d x into sum of d y, तो डी एक्स का वैल्यू कितना आया है, थर्टीन आया है। सम ऑफ डी वाई का वैल्यू कितना आया है, जीरो आया है। तो अपन कितना करेंगे, नंबर कितने दिए गए हैं यहाँ पर, नंबर काउंट कर लीजिए one two three four five, ठीक। तो एन की जगह पर लिखेंगे हम लोग फाइव, फाइव लिख दिए। उसी तरीके से नीचे अंडर रूट में आते हैं, sum of d x square, sum of d x square का वैल्यू टू हंड्रेड थर्टीन आया है तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू हंड्रेड थर्टीन, ठीक। और sum of d x square, sum of d x square कितना आया है, सम ऑफ डी एक्स स्क्वायर हमारा आया है, नहीं, सम ऑफ डी एक्स जो है उसका होल स्क्वायर करना है, तो सम ऑफ डी एक्स हमारा थर्टीन आया है, थर्टीन को हम लोग कर लेंगे स्क्वायर, एन का वैल्यू फाइव है, काउंट कर लीजिएगा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारे फाइव है, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, देखिए sum of d y square, sum of d y square हमारा कितना है, टू हंड्रेड फिफ्टी है। देखिए sum of d y square कितना है, टू हंड्रेड फिफ्टी है। Sum of d y square कितना है हमारा, नहीं यहाँ पर sum of d y square दिया गया ना तो ये लिखेंगे, लेकिन सम ऑफ डी वाई है तो सम ऑफ डी वाई कितना है, जीरो है। अब जीरो का स्क्वायर कर लीजिए तो जीरो ही आएगा, अपान नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारा फाइव है, ठीक। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए थर्टीन का जीरो में करेंगे तो जीरो ही आएगा। अब जीरो का डिवाइड करेंगे फाइव में तो कितना आएगा, जीरो आएगा। जैसे कि हम लोग यहाँ पर छोटा कर लेते हैं तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा। अब जीरो का डिवाइड करेंगे फाइव में तो जीरो ही आएगा, तो हमारा बचा कितना, two hundred five, two hundred five बचा। इसको आप लोग कर लीजिएगा कैलकुलेट, सब कुछ जोड़ घटा के हमारा अप्रोक्स में इतना आएगा आंसर। तो इसी तरीके से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है बहुत ही आसान तरीके से। अब इनमें कोई भी क्वेश्चन बने बहुत ही आसान मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपका यूनिट फर्स्ट हो गया कंप्लीट। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हमेशा यहाँ पर आसान लेक्चर आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.